हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मेरे यूटूब चैनल में एक बड़ फिसे स्वागत आपका एक नए वीडियो के साथ तो आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज की सब्जी जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसको बनाना बहुत ही आसान है तो यह देखिए मैंने तो यह रखिए मैं जोनुत शब्णा अलज्गा टाला है मैं प्याज को प्रख्वावाएक्यादा दाल दिये हैं और मैंने अड़ि हैं फ्रक्रत चीजिक की सब्चे को अहां हिसादा सबाइब कर दो सकते हों यहां जब हमारेवं तो फटाफड़ी सब्चा उसा बनाजन सकते हैं जिसी दो तो यह देखे मैंने आपे प्याज को अच्छी से मिक्स कर देना है अच्छे से और इसको पका लेना है थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी नहीं डालेंगे बिना पानी के प्याज की सब्जी बन जाती है लेकिन अगर आपको लगता थोड़ी ची आपको ग्रेवी वाली दाल मिर्ची डाल रही हूं थोड़ा सा तीख अपन बढ़ाने के लिए अगर आपको पसंद है तो ठीक कवर ना इसको इसको स्कीप भी कर सकते हो अब मैं यहां पे चोटी चमस जे हल्दी पाउडर डाल दूंगी स्कोच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह देखी हल्दी अपने टेस्ट के हिसाब से जितना आपको पसंद हुतना नमक डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह देखिए नमक भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया अब हम डालेंगे आप एक चोटी चमस के करीब लाल मिर्ची पाउडर और इसको भी अच्छे पाउडर डाल दिया है, बस हमने सबी मसाले डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसमें लैसुन की जज़ा है नहीं आप सकता, क्योंकि प्याज है वो लैसुन का ही काम करेगा, क्योंकि हम अकेले प्याज की सबजी बना रहे हैं तो अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा इससे ही तो यह देखे मैंने यहां पर सभी चीजों को अच्छे समिक कर दिया है और मैं यहां पर सिर्फ इसको डखकन लगा के और मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल लो फ्लेम पर है मैं इसको दो से तीन मिनट तक पकाऊंगी पानी नहीं डालेंगे हम इसमें बिल्कुल भी तो यह देखे मैंने इसके अंदर पानी नहीं डाला है बिल्कुल सुकी सबजी बनी है यह और तीन मिनट पका है मैंने यहां पर इ आज की सब जीमन के रैडी हो चुकी है आप भी एक बार जो ट्राइब करना अच्छी बनती है तो उम्मीद करते हूं यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक कमेट शेर करना बिल्कूल मत भू पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर